अब देखो ये टेबल वैसे तो बुक में दे रखी है, आप देख सकते हो, लेकिन इसकी मतलब कि इसको सोल्यूशन कैसे करते हैं। अगर आपको टेबल याद ना हो तो आप ऐसे ओरली इसको कैसे निकालते हो इसकी वैल्यू को, वो मैं बता रही हूँ आपको। देखो पहले एंगल लिखा, साइन ए हो गया आपका, साइन ए, फिर उसके बाद लिखा zero degree, thirty degree, forty five, sixty और नाइन्टी। अब ये हमारे पास साइन ए, साइन ए की जगह मतलब साइन जीरो की वैल्यू निकालनी हो तो क्या आएगी, थर्टी की निकालनी हो तो क्या आएगी, ऐसे हमने वैल्यू निकालनी है सबकी एंगल्स की। अब हम क्या करेंगे, पहले जीरो से लेके काउंटिंग लिख देंगे, zero one two three four, फिर उसके ना डिवाइडेड बाय फोर कर देंगे, इसके डिवाइडेड बाय फोर कर देंगे, सबके नीचे लिखेंगे डिवाइडेड बाय फोर। उसके बाद इन सब का अंडर रूट कर देंगे। अंडर रूट करने के बाद आप अब इसकी वैल्यू निकालोगे। जैसे अब देखो जीरो बाय फोर है, अब ये कैंसिल नहीं हो रहा, वन बाय फोर भी नहीं हो रहा, ये टू बाय फोर हो रहा है, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। अब ये क्या हो गया, फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर। अब इसकी साइन की देखो ऊपर वाला जीरो बाय फोर था, एज it is लिख दिया हमने क्योंकि ये कैंसिल नहीं हो रहा था, ये वन बाय फोर हो गया, ऐसे ही लिख दिया। अब ये क्या आ गया था, ये कैंसिल हो गया, two by four, two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो हमने ये क्या आ गया आपका वन बाय टू आ गया। अब ये under root three by four, उसके बाद ये कैंसिल हो गया था, फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर, यहाँ पे क्या आ गया था one by one under root, ऐसे ही आ गया। अब ये देखो आपका zero by four, zero by four, अब फोर का अंडर रूट निकालते हैं तो टू आता है, ये तो सबको पता है ना अंडर रूट निकालने में क्या होता है। जैसे हम अंडर रूट निकालते हैं, अगर किसी को नहीं आता तो जैसे अंडर रूट निकालने के लिए जैसे फोर का अंडर रूट निकालना है, अब यहाँ पे क्या कर देंगे हम एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम ले लेंगे, किसका लेंगे, फोर का, टू टू ज़ा फोर, फिर टू वन ज़ा टू। अब ये आ गया under root four is equal to under root two under root two. अब under root two under root two one times लिखा जाएगा, पहले मैंने आपको बता दिया था, इसीलिए अंडर रूट फोर का क्या लिखेंगे उसको टू। अब ये क्या आ गया, जीरो बाई टू आ जाएगा हमारा। जीरो बाई टू क्या आता है, जीरो के इक्वल, तो ये जीरो के इक्वल आ गया। अब वन बाई फोर है, वन का अंडर रूट क्या होगा वन, और फोर का अंडर रूट अभी मैंने दिखाया क्या होगा टू, टू लिख दो। अब देखो यहाँ पे वन है, वन का क्या होगा अंडर रूट वन, अब अंडर रूट टू है, अंडर रूट टू का तो अंडर रूट टू ही लिखा जाएगा, हमने अंडर रूट टू लिख दिया। अब ये अंडर रूट थ्री है, अंडर रूट थ्री का under root under root three लिखा जाएगा।
अब देखो नीचे फोर है, फोर का अंडर रूट क्या होगा, टू। वन बाय वन है तो वन बाय वन, वन का अंडर रूट वन ही होता है, one by one is equal to one होता है। ये आपकी किसकी वैल्यू आ गई, आपकी आ गई साइन ए की वैल्यू। अब हमारे पास साइन ए की वैल्यू ये आ गई आपकी सोल्यूशन करने के बाद आपका। अब उसके बाद आता है आपका कोस ए। अगर मान लो कोस ए की वैल्यू निकालनी है तो अभी अपने साइन ए की वैल्यू निकाली है ना, अब बैक साइड से रिवर्स काउंटिंग करना शुरू कर दो आप, रिवर्स काउंटिंग करना शुरू कर दो। ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा one under root three by two, ये one by under root two, one by two और ज़ीरो। कोस ए का क्या आएगा, बैक साइड से लिखना शुरू कर दोगे, बैकवर्ड जैसे काउंटिंग करते हो ना आप, ये व-, पहले वन लिखोगे, फिर under root three by two लिखोगे, फिर one by under root two लिखोगे, फिर वन बाय टू लिखोगे, फिर लिखोगे ज़ीरो। उसके बाद आपकी टर्न आती है टेन ए। टेन ए की वैल्यू निकालनी है, साइन की निकाली है ऊपर और कोस की निकाली है। आपने जब 8.1 एक्सरसाइज की थी उसमें कई जगह ये फार्मूला यूज़ हुआ था। टेन ए मतलब टेन निकालते हैं जब हम यहाँ पे टेन थीटा निकालते हैं तो कि किसके इक्वल होता है, sine theta by cos theta. अब यही चीज़ आपने यूज़ करनी है। अब ये देखो टेन थीटा, टेन ज़ीरो की वैल्यू निकालोगे, पहले साइन थीटा, साइन की वैल्यू क्या है, ज़ीरो, यहाँ पे हमने निकालना है टेन ज़ीरो डिग्री। अब हमने निकालना है साइन ज़ीरो की वैल्यू बाय कोस ज़ीरो की वैल्यू। अब टेन ज़ीरो, साइन ज़ीरो की वैल्यू क्या है, ज़ीरो, और कोस ज़ीरो की वैल्यू क्या है, वन। तो ये क्या आ गया आपका, zero by one, zero by one आ गया ना आपका। अब ज़ीरो बाई वन आ गया, ये किसके इक्वल होता है, ज़ीरो के। तो इसकी टेन ज़ीरो की वैल्यू क्या आ गई आपकी, ज़ीरो के। ऐसे ही निकालना है आपने, टेन ए ज़ीरो बाई वन आ गया, ये ज़ीरो के इक्वल आ गया। अब ये देखो ये आपका क्या आ जाएगा, ऐसे निकालोगे टेन थर्टी डिग्री, जब थर्टी डिग्री निकालोगे one by two divided by tan thirty degree. अब क्या आएगा, one by two sine thirty की वैल्यू ऊपर और नीचे कोस थर्टी की वैल्यू, ये आपकी आ गई अंडर रूट टू। अब ये जब इसका रेसिप्रोकल करोगे तो ये क्या आ जाएगा आपका, one by two, two by under root three, two से टू कैंसिल हो जाएगा, ये one by under root three आ जाएगा। अब इसकी टेन थर्टी की क्या लिया जाएगी, वन बाई थ्री। ऐसे ही आप कोस ये टेन फोर्टी फाइव की निकाल लोगे, ये भी क्या होगा, one by two divided by one by two, जब रेसिप्रोकल करेंगे ये कैंसिल हो जाएगा, वन आ जाएगा।
अब इसकी अब under root three by two, one by two. अब इसका रेसिप्रोकल करेंगे, टू ऊपर चला जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, अंडर रूट थ्री। ऐसे ही करना है आपने। अब ये क्या है, वन बाय ज़ीरो, नाइन्टी की वैल्यू इनफाइनाइट आएगा, इनफाइनाइट लिख दो या नॉट डिफाइन लिख दो, इसकी वैल्यू आप, ये आपकी आ गई कोस की वैल्यू और ये आपकी वैल्यू किसकी आ गई, टेन की वैल्यू। अब उसके बाद टर्न होती है आपकी टेन के बाद कोट, कोट ए। अब कोट ए किसके इक्वल होता है, हमने कोट में हमें को किसके पता है, या तो आप देखो कोट ए में, कोट ए के आपके दो फार्मूले थे, जैसे आप लिखते हो cot A is equal to cos A by sine A, एक तो ये फार्मूला था आपके पास, लेकिन हम ये कहेंगे तो हमारा वही वाला लंबा प्रोसीजर पड़ यूज हो रहा आपका। अब ये कोट का ये भी था ना आपका, cot A is equal to one by tan A, one by tan A, ये वाला cot is equal to one by tan A, tan A. अब वन बाय टेन ए का मतलब ये वन, इसका जो टेन ए है ना आपका, इसका रेसिप्रोकल कर, कर लो, पहले वन ऊपर लिखो जीरो नीचे, तो ये क्या आ जाएगा one by zero, one by zero क्या आएगा, नॉट डिफाइन या इनफाइनाइट लिख। अब ये इसका रेसिप्रोकल वन ऊपर लिखोगे टेन ए नीचे, इस फार्मूले में पुट करोगे cot A one by tan A के में। अब इसमें जैसे इसकी वैल्यू पुट करनी है, अब ये जो टेन का है ना उसका रेसिप्रोकल कर दो, क्योंकि टेन ए नीचे है ना, इसका रेसिप्रोकल कर दो। इसका रेसिप्रोकल क्या है, अंडर रूट थ्री ऊपर आ जाएगा वन नीचे, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट थ्री। अब ये क्या आ जाएगा आपका वन बाई वन आ जाएगा, तो वन आ जाएगा। अब इसका रेसिप्रोकल करेंगे, नीचे वन है, under root three by one लिखेंगे, वन न्यूमेटर में चला जाएगा, डेनोमीटर में अंडर रूट थ्री चला जाएगा। अब ये आपका क्या आ जाएगा, जीरो। ये तो ऐसे भी निकाल सकते हो, नहीं तो आपको देखो कोट, कोट ए की वैल्यू ऐसे भी निकाल सकते हो। जो आपका टेन आया ना, टेन ए आया, उसका रिवर्स काउंटिंग जैसे पहले आपने की थी ना, वैसे रिवर्स काउंटिंग भी कर सकते हो। जैसे इनफाइनाइट का इनफाइनाइट, अंडर रूट थ्री का अंडर रूट थ्री, वन का वन, और ये ऐसे कर पहले आप साइन का निकालोगे, फिर रिवर्स काउंटिंग करोगे तो कोस का निकल आएगा। फिर आपने टेन का निकाला, टेन के बाद आप फिर आप रिवर्स काउंटिंग कर दोगे, ये पीछे से लिखना शुरू करोगे, जैसे इनफाइनाइट, फिर ये ऐसे इसके कोट ए की वैल्यू आ जाएगी आप। उसके बाद आपकी टर्न है सेक ए। अब आपका आ गया सेक ए। अब सेक ए का क्या फार्मूला था आपके पास, ये देखो आपका सेक ए का फार्मूला था one by cos A, sec A का वन बाय कोस ए। अब जैसे जीरो डिग्री निकालना है, आपने क्या निकालना है, सेक जीरो डिग्री।
अब one by cos zero degree, अब sec zero degree is equal to one by cos, cos zero कितना है आपका, वन दे रखा है तो वन आ गया आपका, one by one is equal to one, तो ये आपका सेक के क्या आ जाएगा, वन। ऐसे ही आपने कोस वाले का रेसिप्रोकल कर देना है, न्यूमेटर डेनोमीटर में, डेनोमीटर न्यूमेटर में। ऊपर वाले देखो कोस ए का रेसिप्रोकल करोगे आप टू अंडर रूट थ्री, और कोस ए का इसका रेसिप्रोकल करोगे अंडर रूट टू ऊपर चला जाएगा, वन नीचे आ जाएगा, इसका रेसिप्रोकल करोगे टू आ जाएगा। अभी आपका आ गया cos sorry sec ninety degree, sec ninety degree क्या आ जाएगा, इनफाइनाइट, या नोट डिफाइंड लिख दो या इनफाइनाइट लिख दो। अब आपके टर्न आती है कोसेक के। कोसेक के क्या होता है हमारे पास, देखो कोसेक के होता है वन बाय साइन ए, यानी कि जो साइन ए है उसका रेसिप्रोकल कर दो। अब साइन ए की वैल्यू क्या है हमारे पास, जीरो। अब जीरो है ना, जीरो बाय वन लिखेंगे, वन ऊपर चला जाएगा, जीरो नीचे आ जाएगा, तो one by zero, one by zero किसके होता है, इनफाइनाइट के होता है। नहीं तो ये सेक का उल्टा कर दो, इनफाइनाइट हो गया। अब इसका साइन का, इसका रेसिप्रोकल करोगे टू ऊपर चला जाएगा, वन नीचे, ऐसे ही अंडर रूट टू, फिर टू ऊपर, अंडर रूट थ्री नीचे। अब ये two by under root three आ गया हमारे पास। अब हमारे पास कोसेक के की वैल्यू क्या आ गई, two by under root three. अब कोसेक नाइन्टी डिग्री, अब नाइन्टी डिग्री निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखो one by sine ninety degree, ये वन था, वन बाई वन किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है, तो ये वन आ जाएगा। ऐसे ही आप रफ टेबल बना सकते हो।